Hello children, how are you? कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो आइए चलते हैं, शुरू करते हैं। तो आज, तो आज का हमारा टॉपिक है बेसिक मैथ्स फार्मूलाज। मैं आपको बस बेसिक कॉन्सेप्ट मैथ के इसमें समझाऊंगी इस चैनल पे। तो अगर आप मैथ्स के बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर करना चाहते होंगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने मैथ्स को स्ट्रॉन्ग बनाइएगा, क्योंकि मैथ्स को अगर आपने स्ट्रॉन्ग बनाना है तो आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। जो हायर क्लासेस के मैथ्स होते हैं उसको ईजीली सॉल्व कर पाओगे, आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आइए चलते हैं। L H S R H S इनका प्रूफ करना पड़ता है, तब जाके ये फॉर्मूला बने हुए होते हैं। अगर आपको थोड़े भी आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो आपको फॉर्मूला भी याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आइए चलते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर कैसे और क्या होता है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे, तो चलिए ए प्लस बी के फॉर्मूले को प्रूव करते हैं। ए प्लस बी का होल स्क्वायर को हम लिख सकते हैं A plus B bracket A plus B. A plus B का होल स्क्वायर है मतलब कि ए प्लस बी को हम दो बारी अलग अलग ब्रैकेट में लिखेंगे। नाउ अगर आपको पता है कि इसका मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है तो ठीक, वरना आप यहाँ से समझ सकते हैं। हम सबसे पहले ए का मल्टीप्लिकेशन इस ब्रैकेट में करेंगे। इस ब्रैकेट का मतलब है A multiplied A plus B. अब यहाँ पे प्लस का साइन है तो हम बीच में प्लस का साइन ले आएंगे। अब हम बी का मल्टीप्लिकेशन इस ब्रैकेट में करेंगे, यानी कि B A plus B. Now अब हम ए का मल्टीप्लिकेशन ब्रैकेट के अंदर कर देते हैं, A square plus A B. Now हम बी का मल्टीप्लिकेशन ब्रैकेट के अंदर करेंगे तो हम इसे लिख सकेंगे B A plus B square. अब हम देख लेते हैं कि A B is equal to B A ही होता है, तो हम A square plus A B plus A B plus B square is equal to A square plus two A B plus B square. तो ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus two A B plus B square. तो ये हमने प्रूफ कर दिया है। देखिए इतना इतना इजी फॉर्मूला है। अगर आपको याद नहीं होता है, अगर आप आपको मल्टीप्लिकेशन, ये वाला मल्टीप्लिकेशन अगर आपको आ गया तो आप इससे क्वेश्चन तो सॉल्व कर ही पाएंगे, साथ ही साथ आपको फॉर्मूला भी लर्न करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं।
आगे हम सॉल्व करेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो चलिए सॉल्व करते हैं। ए माइनस बी का होल स्क्वायर को हम लिख सकते हैं A minus B bracket A minus B. Now उसी तरीके से हम ए का मल्टीप्लिकेशन ए माइनस बी में करेंगे और यहाँ पे क्योंकि माइनस का साइन है तो माइनस आएगा, माइनस ए माइनस बी। अब हम मल्टीप्लिकेशन को, अब हम ए का मल्टीप्लिकेशन अंदर कर देंगे तो A square minus A B minus B A minus minus हो गया प्लस, तो बी स्क्वायर। सबसे पहले अब हम जान सक, अब हम जानते हैं कि माइनस मल्टीप्लाइड बाय माइनस होता है प्लस, माइनस मल्टीप्लिकेशन प्लस होता है माइनस, प्लस का मल्टीप्लिकेशन माइनस में हो तो होता है माइनस और प्लस का मल्टीप्लिकेशन प्लस में हो तो होता है प्लस। समझ में आ गया? अगर आपको ये चीज़ समझ में आ गई तो आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होगी। कई सारे बच्चे बस यहीं पे प्रॉब्लम कर देते हैं, माइनस का माइनस में वो उन्हें लगता है कि यहाँ पे माइनस साइन आ जाएगा, नहीं, बट यहाँ पे आना, अगर हम माइनस का मल्टीप्लिकेशन माइनस में करेंगे तो यहाँ पे आएगा प्लस साइन, तो फॉर्मूला बन जाएगा A square minus two A B plus B square. तो यहाँ पे प्रूव्ड हो गया। या तो आगे बढ़ते हैं। तो आगे हमारा फॉर्मूला है A square minus B square is equal to क्या होगा। तो A square minus B square को हम कैसे लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं A plus B A minus B. अब हम इस फॉर्मूले को हम यहाँ से समझ सकते हैं, ठीक है। अब हम इस फॉर्मूले को इस मेथड से समझ सकते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास था a माइनस बी और a माइनस बी। अगर हम इसमें थोड़ा सा चेंज कर दें, अगर हम यहाँ पे कर दें a minus B A plus B, तो देखिए क्या आता है। A का मल्टीप्लिकेशन a plus B में हो जाएगा और माइनस बी का मल्टीप्लिकेशन a plus B में हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास क्या निकल के आया, A square plus A B minus A B minus B square. तो ए स्क्वायर इससे ये कैंसिल हो गया, माइनस बी स्क्वायर। तो A square minus B square is equal to A minus B bracket A plus B. तो समझ में आ गया आपको। ये सारे जो फॉर्मूलाज हैं वो एक दूसरे से थोड़ा थोड़ा रिलेटेड भी होते हैं, कहीं ना कहीं थोड़ा सा रिलेटेड होते हैं। तो आप इस तरीके से रिलेट करके भी पढ़ेंगे तो आपको इजी रहेगा।
वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी थोड़ी सी हेल्प मिल जाए। Thank you.